हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। class 10th विषय हिंदी प्रतिदर्श प्रश्न पत्र मॉडल टेस्ट पेपर March 2024। तो आज इसका हम setC करेंगे। ये प्रश्न पत्र फ्रेश वालों के लिए भी ऐसा ही आएगा, रीअपियर वाले हों, इम्प्रूवमेंट वाले हों या एडिशनल पे, पेपर वाले हों, सबके लिए इसी प्रकार का प्रश्न पत्र आना है। दिशा निर्देश पहले की भांति हैं, जिस तरह पिछले प्रश्न पत्रों में थे, ये आपने स्वयं पढ़ने हैं और इनका पालन भी करना है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के यथा निर्देशित उत्तर दीजिए। ठीक है, और इनमें हमने करना क्या है, हमारे पास यहाँ पर सात प्रश्न होंगे दो दो नंबर के, इनके हमने यहाँ पर उत्तर देने हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या है, द्विगु समास किसे कहते हैं। अब जिस समास में जो पहले का पार्ट होता है वो संख्यावाचक हो, संख्या हो, ठीक है ना, उसे हम द्विगु समास कहते हैं। जिस समास का पूर्व पद संख्यात्मक विशेषण होता है उसे समास कहते हैं। जैसे चतुर्भुज, ठीक है, पहर, ठीक है ना, पहरों का समूह, चतुर्भुज, चार भुजाओं वाली आकृति, ये क्या हो गया, समास के उदाहरण हो जाएंगे। अगला देखिए, सोमेश और सूर्य उदय, इनके हमने संधि विशेष करने हैं। सोमेश का क्या हो जाएगा, सोम जमा ईश, ठीक है, और सूर्य उदय का क्या हो जाएगा, ये जमा। अगला देखिए, वाच्य को परिभाषित करें। अब वाच्य क्या होते हैं, क्रिया के रूप में यह पता चले जिससे कि वाक्य में क्रिया को चलाने वाला कर्ता है, कर्म है या भाव है, उसे वाच्य कहते हैं। यानी कि क्रिया के जिस रूप में यह ज्ञात हो सके कि वाक्य में क्रिया को चलाने वाला कर्म है या कर्ता है, उसे वाच्य कहते हैं। जैसे कमल ने खाना खाया, राम ने गाना गाया, कविता गाना गाएगी, ये सब क्या है, वाच्य है। अगला देखिए, बिजली और राक्षस के पर्यायवाची लिखने हैं। अब बिजली का पर्यायवाची क्या लिख सकते हो आप, दामिनी, और विद्युत, है ना, और राक्षस का निशाचर, है, और क्या हो सकता है, दैत्य, अगला देखिए, मुहावरों का अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग कीजिए। अपना उल्लू सीधा करना यानी कि अपना स्वार्थ साधना। स्वार्थी दोस्त अपना उल्लू सीधा करते हैं, सकते हो आप, है ना। और क्या लिख सकते हो, आजकल के नेता अपना उल्लू सीधा करते हैं। अगला क्या है, अकल का दुश्मन। अकल का दुश्मन किसे बोलते हैं, मूर्ख, है ना, किसे बोलते हैं मूर्ख। मेरा दोस्त अकल का दुश्मन है क्योंकि उसने परीक्षाओं की सही ढंग से तैयारी नहीं की, है ना, लिख सकते हैं ना। अगला देखिए, रूपक अलंकार की परिभाषा दो। अब रूपक अलंकार क्या होता है, जिसमें उपमेय और उपमान के बीच कोई अंतर नहीं हो। इसमें उपमेय और उपमान के बीच अंतर नहीं होता, उसे हम रूपक अलंकार कहते हैं। जैसे मैया मैं तो चंद्र खिलौना, देखिए उदाहरण में लिख दिया, मैया मैं तो चंद्र खिलौना लेना। अगला देखिए, दोहा और चंद की परिभाषा दो। ये पहले प्रश्न पत्र में भी था, ए वाले उसमें सेट में। दोहा क्या होता है, ये अर्धसम छंद मात्रिक छंद होता है। इसके पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, और दूसरा और जो चौथा चरण है उसके अंत में वर्ण होते हैं, है ना। ये दोहा अर्धसम मात्रिक छंद होता है या दो पंक्तियों का होता है। इसमें जो विषम जो चरण होते हैं यानी कि पहला और तीसरा, उसमें तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। उदाहरण क्या ले सकते हो, जैसे बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। इस प्रकार आप इसका यहाँ उदाहरण भी लिख सकते हैं। दूसरे प्रश्न में देखिए, यहाँ पर निबंध का प्रश्न है, यह आपने खुद करना है। बाल दिवस, महिला सशक्तिकरण, मेरा भारत महान, परोपकार या समय का सदुपयोग। पांच नंबर का प्रश्न है। अगला देखिए, खिड़की का शीशा टूट जाने पर माफी मांगते हुए मुख्य अध्यापक जी को प्रार्थना पत्र लिखना है। इसमें तरीका वही है जैसे आप ऊपर का लिखेंगे, सेवा में प्रधानाचार्य जी, स्कूल का नाम और शहर का नाम, विषय शीशा टूटने पर माफी के लिए प्रार्थना पत्र, उसका सबका एक नंबर मिलना है। और लास्ट का जो आप लिखोगे आपका आज्ञाकारी शिष्य, उसका भी एक नंबर मिलना है, और जो बीच का मटेरियल होगा उसके आपको तीन नंबर मिलने हैं। ये बहुत आसान होता है, इसको आपने स्वयं करना है।
अगला देखिए, यहाँ पर खंड ख स्टार्ट हो जाता है, क्षितिज का है ये। इसमें भी आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है छह। सबसे पहले गुर चाटी जो पागी में, गुर क्या है? गुरु, शिक्षक, बड़ा या गुरु? यहाँ पर गुर है। गर्भन्य के अर्भक दलन, जहां अर्भक का क्या अर्थ है? भस्म, बच्चा, गंधक या शत्रु? क्या अर्थ है इसका यहाँ? बच्चा। आत्मकथ्य कविता में मधुप शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? मन के लिए, बगीचे के लिए, समस्त शहद के लिए या मधुरता के लिए? और किसके लिए किया गया यहाँ पर? मन के लिए। के लिए किया गया, मन के लिए। अगला देखिए, विश्व में निधात से कौन विकल या उन्मन है? नेता, समस्त जन, अभिनेता या कोई नहीं? सभी लोग, यानी कि समस्त जन। यह दंत्रित मुस्कान कविता में छोटे बच्चे के स्पर्श मात्र से कौन से फूल झरने लगे? गुलाब के, कमल के, शेफालिका के या जूही के? और सही आंसर है इसका शेफालिका के। चला जाता है भटका हुआ एक अनहद में, यहाँ अनहद का क्या अर्थ है? अपार मस्ती, सीमाहीन, दुख या हताशा? सीमाहीन, जिसकी कोई सीमा ना हो। अगला देखिए, निम्नलिखित काव्यांशों को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मधुप गुण गनाकर कह जाता कौन कहानी यह अपनी, मुरझाकर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी, इस गंभीर अनंत नीली नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास, यह लोग करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास, तब भी कहते हो कह डालूं दुर्बलता अपनी बीती, तुम सुनकर सुख पाओगे देखोगे यह गागर रीति। इस कविता का नाम और कवि का नाम आपने बताना है। कविता है यहाँ पे लिखा हुआ ही है, ये आपको पता ही लग गया होगा, ये आत्मकथ्य, आत्म आत्मकथ्य ठीक है। और लिखी हुई किन्होंने है ये? जयशंकर प्रसाद जी ने। कवि ने मधुप किसे कहा है यहाँ पे? मन को। किसे कहा है? मन को। पत्तियों को मुरझाना किसे, पत्तियों का मुरझाना किसे स्पष्ट करता है? जीवन में आने वाले दुख तकलीफ के लिए, है ना, जीवन के के लिए। अनंत नीलिमा और असंख्य जीवन इतिहास से क्या तात्पर्य है? असंख्य नीलिमा है कि जीवन का अंतहीन विस्तार है। अनंत नीलिमा क्या मतलब है? जीवन का अंतहीन तार, ठीक है। और असंख्य जीवन इतिहास का यहाँ पर क्या मतलब है? मानव मन में उत्पन्न जो विचार होते हैं, मानव मन में उत्पन्न विचार। गागरगिरी से क्या अभिप्राय है? यहाँ पर गागरगिरी से अभिप्राय है कि कवि के जीवन में सुविधाओं का अभाव था, है ना। कवि के जीवन में का अभाव है, ठीक है। अगला देखिए, छठा प्रश्न है, निम्नलिखित काव्यांशों का भाव व काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। ललित ललित काले घुंघराले, बाल कल्पना कैसे पाले, विद्युत छवि उर में कवि नवजीवन वाले। ये हमने पिछले प्रश्न पत्र में भी करा था, है ना। लिख लेते हैं सीधा। देखिए, प्रस्तुत काव्यांश में कवि ने पीड़ित और प्यासे लोगों के हृदय की पीड़ा को दूर करने के लिए बादलों का आह्वान किया है। बादलों की गर्जन शक्ति के रूप में है, बादलों की गर्जन बादलों की गर्जन शक्ति के रूप में है और ये बादल नया जीवन देने वाले हैं। भाषा शैली खड़ी है, छंदमुक्त कविता है, शैली संबोधन वाली है और अलंकार यहाँ पर उपमा अलंकार इस्तेमाल किया। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग निहित है? अब वो उद्धव को भाग्यवान कहती हैं, यह बात सामान्य ढंग से नहीं वो कहती, वो टाउंट करके कहती हैं। कहती हैं उद्धव हमेशा श्री कृष्ण के पास रहते हैं परंतु फिर भी उनके प्रेम में नहीं बंधे। वो कहती हैं अगर वो प्रेम में लीन होते, प्रेम में बंधे होते तो उनकी दशा भी, उनकी स्थिति भी गोपियों जैसी ही होती। या उद्धव को अत्यंत बड़भागी और भाग्यवान कहती हैं। वह यह बात वे सामान्य ढंग से ना कहकर व्यंग के रूप में कहती हैं। उनके कहने का तात्पर्य है कि उद्धव श्री कृष्ण के पास रहते हुए उनके प्रेम के बंधन में नहीं बंधे। यदि वे प्रेम में लीन होते तो उनकी दशा भी गोपियों के समान ही होती। अगला प्रश्न देखिए, संगतकार कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए। अब संगतकार किसे बोलते हैं आपको पता होना चाहिए। जो मेन गाने वाला होता है ना, उसके पीछे जो लोग उसकी लय में लय मिला के गाते हैं उसे संगतकार बोलते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ कविता में जो कवि क्या बताना चाहता है कि जो उस संगीतकार है, जो वो मेन गाने वाला है, जो मुख्य गायक है, की सफलता संगतकार के ऊपर निर्भर करती है। तो यहाँ पर संगतकार का महत्व दर्शाना चाहते हैं ना। उनकी जो संवेदनशीलता है वो किसके साथ है? संगतकार के साथ है, जो पीछे गाता है। और संगतकार जो है उस, उसकी सफलता जो है तभी संभव है संगीतकार की जब संगतकार साथ होंगे, ठीक है ना। और संगतकारों का सामने ना आना उनकी कमजोरी नहीं है, बल्कि उनकी महानता को दर्शाता है।
देखिए, संगतकार कविता श्री मंगलेश डबवाल द्वारा रचित एक महत्वपूर्ण कविता है। इस कविता का उद्देश्य मुख्य गायक का साथ देने वाले संगतकार की भूमिका के महत्व पर प्रकाश डालना है। इस कविता के माध्यम से कवि ने यह संवेदनशीलता विकसित करने का प्रयास किया है कि नायक की सफलता में सहायक प्रत्येक व्यक्ति का अपना विशेष महत्व होता है। के बिना नायक सफलता के चरम बिंदु पर नहीं पहुंच सकता। संगतकारों का सामने ना आना उनकी कमजोरी या असफलता नहीं, बल्कि उनकी महामानवता होता है। अब यहाँ पे अगले भाग में क्षितिज का जो गद्यांश का भाग है वो है, और पहला प्रश्न है, नेताजी का चश्मा किस विधा की रचना है? उपन्यास है, कहानी है, निबंध है या एकांकी है? क्या है ये? एक कहानी है। बाल गोविंद भगत साहब किसे कहते थे? कबीरदास को, तुलसीदास को, अपने पिताजी को या मित्रों कहते थे? तुलसीदास को। नवाबी नस्ल के सफेद पोश पालथी मारे बैठे हैं, यहाँ सफेद पोश किसे कहा गया है? सफेद कपड़े पहने हुए व्यक्ति को, भद्र पुरुष को, नवाब को या अमीर को? यहाँ भद्र पुरुष को सफेद पोश कहा गया है। पिताजी के किस अंतरंग व सम्मानित मित्र ने लेखिका का गर्मजोशी से स्वागत किया था? यशपाल जी ने, डॉक्टर अंबालाल जी ने, डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा ने या डॉक्टर भगवती चरण ने? इन्होंने किया था डॉक्टर अंबालाल जी ने। दक्षिण भारत के मंगल वाद्य का नाम क्या है? शहनाई, नागस्वरम या वंशी? सही आंसर है इसका नागस्वरम। सिद्धार्थ के गृह त्याग का सर्वोच्च क्या लक्ष्य था? निर्वाण, देह सुख, विद्यार्जन या मानव सुख? उनका था मानव। प्रश्न नौवां देखिए, निम्नलिखित गद्यांशों को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। और सभ्यता, सभ्यता है संस्कृति का परिणाम। हमारे खाने पीने के तरीके, हमारे ओढ़ने पहनने के तरीके, हमारे गमनागमन के साधन, हमारे परस्पर कट मरने के तरीके, सब हमारी सभ्यता है। मानव की जो योग्यता उससे आत्मविश्वास के साधनों का आविष्कार कराती है, हम उसे उसकी संस्कृति कहें या असंस्कृति। और जिन साधनों के बल पर वह दिन रात आत्मविनाश में जुटा हुआ है, उसे हम उसकी सभ्यता समझें या असभ्यता। संस्कृति का यदि कल्याण की भावना से नाता टूट जाए तो वह असंस्कृति होकर रह गई, और ऐसी संस्कृति का अवश्यम भावी परिणाम असभ्यता के अतिरिक्त दूसरा क्या होगा। पाठ का नाम और लेखक का नाम हमने यहाँ बताना है। अब पाठ का नाम तो आपको तुरंत पता लग गया होगा, पाठ का नाम संस्कृति है, ठीक है। और लेखक कौन है? भदंत आनंद, भदंत आनंद कौशल्यायन।
ठीक है, लेखक के अनुसार सभ्यता क्या है? सभ्यता क्या है? जो हमारे खाने पीने के तरीके हैं, हमारे ओढ़ने पहनने के ढंग हैं, यहाँ लिखा हुआ देखिए, सब यहाँ से लिखना है आपने। सभ्यता क्या है? संस्कृति का परिणाम, इसको ऐसे लिखना है, सभ्यता संस्कृति का परिणाम है, यहाँ आ जाएगा। हमारे खाने पीने के तरीके, ओढ़ने पहनने के ढंग, यहाँ तक ये हमारी सभ्यता है। संस्कृति क्या है? लेखक के अनुसार संस्कृति क्या है? नई चीजों का आविष्कार करने की जो योग्यता है, है ना, ज्ञान प्राप्त करने की जो इच्छा है, सर्वत्र त्याग करने की जो भावना है, वही हमारी संस्कृति। संस्कृति कब असंस्कृति बन जाती है? जब उसका कल्याण की भावना से नाता टूट जाता है। देखो यहाँ लिखा है, संस्कृति का यदि कल्याण की भावना से नाता टूट जाता है तो वह असंस्कृति बन जाती है। ठीक है, अगला देखिए, असभ्यता क्या है? असभ्यता क्या होती है? जिन साधनों के बल पर हम, यहाँ देखिए, जिन साधनों के बल पर हम दिन रात आत्मविनाश में जुटे हुए हैं, है ना, उसे हम असभ्यता कहेंगे। अगला प्रश्न देखिए, स्वयं प्रकाश और या यशपाल जी के जीवन परिचय पर हमने प्रकाश डालना है और इसको पांच नंबर का प्रश्न है। अगर आप जीवन परिचय लिखोगे तो एक नंबर कब ये इनका जन्म हुआ, कहाँ जन्म हुआ, उसको आपको एक नंबर मिल जाएगा। अगर उनकी कुछ रचनाएं लिख दोगे तो उसमें एक नंबर मिल जाएगा। साहित्य की विशेषताएं लिख दोगे उसका डेढ़ नंबर मिलेगा, ठीक है। और भाषा शैली के बारे में लिखोगे तो उसका डेढ़ नंबर मिलेगा। इस प्रकार ये पांच नंबर का प्रश्न, ठीक है। प्रश्न देखिए, बाल गोविंद भगत अगला चारित्रिक विशेषताएं बताइए। एक तो वो कबीरपंथी थे और एक वो खुले दिल के थे, ठीक है ना। लिख लेते हैं इसको। देखिए, कबीर पंथी, वे कबीर के को साहब मानते थे, उन्हीं के दिए हुए आदर्शों का आदेशों का पालन करते थे। वे साहब को इतना मानते थे कि उनकी खेती में जो भी कुछ पैदा होता था तो पहले उसे चार कोस चलकर साहब के दरबार में ले जाते थे, वह प्रसाद स्वरूप चढ़ाते व फिर जो भी बचता उसे भेंट स्वरूप स्वीकार करके गुजारा चलाते थे। एक तो पहली खूबी। दूसरी क्या है, वे बहुत खुश दिल थे, वे बेकार में किसी से लड़ाई नहीं करते थे, किसी की चीज वो बिना पूछे यूज नहीं करते थे। प्रकार आप यहाँ दो खूबियां उनकी। बिस्मिल्लाह खां को शहनाई का मंगल ध्वनि नायक क्यों कहा गया है? शहनाई मंगल ध्वनि का वाद्य यंत्र है। बिस्मिल्लाह खां को शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक कहा जाता है। वे सुरों के सच्चे साधक थे। अस्सी बरस की आयु में भी सुर साधना के बाद उनकी ऐसा लगता था कि कभी उन्हें उनके शहनाई वादन में कोई कमी तो नहीं रह गई। ये वे अल्लाह से सच्चा सुर मांगते थे। उनके सुरों में जादू था कि सुनने वाले मदहोश हो जाते थे। बालाजी का मंदिर हो या संकट मोचन या विश्वनाथ का मंदिर, सब जगह उनकी शहनाई का स्वर सुनाई देता था। इसीलिए उन्हें शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक कहा जाता था। अगला देखिए, खंड कृति का भाग दो है ये, माता का आंचल शीर्षक की सार्थकता पर प्रकाश डालो। अब माता के आंचल में उसने क्या कहने का प्रयास किया है कि बच्चा अपने बाप से बहुत प्यार करता है, परंतु जब भी कोई डर की स्थिति आती है, जब कुछ असुरक्षा महसूस होती है, भोलानाथ हमेशा माँ की गोद में जाकर छिप, है ना। माँ का आंचल कहानी में माँ के आंचल की सार्थकता को समझाने का प्रयास किया गया है। बालक भोलानाथ का जुड़ाव पिता के साथ दिखाया दिखाया गया है, परंतु जब वह सांप को देखकर डर जाता है तब वह पिता की अपेक्षा माता की गोद में छिपकर ही शांति सुरक्षा का अनुभव करता है। भोलानाथ का अपने पिता से अपार स्नेह था, पर विपत्ति के समय जो शांति और प्रेम की छाया उसे उसकी माँ की गोद में जाकर मिली, वह शायद उसे पिता से प्राप्त नहीं हो पाती। लेखक ने इसलिए पिता पुत्र के प्रेम को दर्शाते हुए इस कहानी का शीर्ष शीर्षक माता का आंचल रखा। अगला प्रश्न है, खाना साना हाथ जोड़ी पाठ में जितेन नार्गे ने गुरु नानक देव जी से संबंधित किस प्रसंग का उल्लेख किया है? उन्होंने वो चावल वाला प्रसंग बताया था कि गुरु नानक देव जी के जहाँ पर पैरों के निशान पड़े हुए हैं वहां उनकी थाली से कुछ चावल छिटक गए थे और जहां पर जहां चावल गिरे वहां वहां चावल की खेती, ये वाला प्रसंग बताया। लिख लेते हैं इसको भी। जितेन नार्गे ने बताया कि एक पत्थर पर गुरु नानक देव जी के पैरों के निशान है। ऐसा माना जाता है कि यहाँ गुरु नानक देव जी की थाली से थोड़े से चावल छिटक कर बाहर गिर जा गए थे। जिस जगह चावल गिरे थे वहां चावल की खेती। आपने लिखना ध्यान से है बस। अगला प्रश्न देखिए, मैं क्यों लिखता हूं शीर्षक पाठ का उद्देश्य क्या था? यहाँ पर लेखक अपनी विवशता पर, मतलब प्रस्तुत करना चाह रहा है, तो उसे लिखने के लिए मजबूरी है उसकी, मतलब ऐसे उसके दिमाग में जो चीजें हैं वो लिखने को मजबूर करती हैं और अनुभव के बिना वो अनुभूति नहीं होती। प्रत्यक्ष अनुभव जब अनुभूति का रूप धारण करता है तभी रचना पैदा होती है ना। मैं क्यों लिखता हूँ लगेगी कि एक एक प्रसिद्ध निबंध है। लेखक ने अपने विचार रखते हुए निबंध में बताया कि लेखक की भीतरी व्यवस्था ही उसे लिखने के लिए मजबूर करती है और लिखकर ही लेखक उससे मुक्त हो पाता है। प्रत्यक्ष अनुभव जब अनुभूति का रूप धारण करता है तभी रचना पैदा होती है। अनुभव के बिना अनुभूति नहीं होती, परंतु यह आवश्यक नहीं कि हर अनुभव अनुभूति बने। लेखक ने अपने द्वारा रचित हिरोशिमा कविता की रचना का उदाहरण देते हुए स्पष्ट किया है कि अनुभव जब भाव जगत और संवेदना का हिस्सा बनता है तभी कलात्मक अनुभूति।
अब खंड यह है, नैतिक शिक्षा का ये भाग है दोस्तों, दस नंबर का है, बिल्कुल आसान इसमें प्रश्न मिलेंगे। कौन सा आभूषण शाश्वत है? वाणी स्वरूप आभूषण, कर्म स्वरूप, सोने का हार या हीरों का हार? इसका सही आंसर है वाणी स्वरूप आभूषण जो है वो शाश्वत है। सरोजनी नायडू को किस उपाधि से विभूषित किया गया था? स्वर कोकिला, भारत रत्न, भारत कोकिला या पद्म भूषण? भारत कोकिला से। जिसके पास धन है उस व्यक्ति को समाज में क्या समझा जाता है? वही सब कुछ है यार, अच्छे कुल का भी वही है, महान भी वही है, पंडित भी वही है, ठीक है ना। इसका मतलब उपरोक्त सभी यहाँ पर आएगा। भारत सरकार ने मदन मोहन मालवीय जी को भारत रत्न से अलंकृत कब किया? 2014 में, 15 में, 16 में, 17 में। कब किया था? 2015 में। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित पंक्ति का भाव स्पष्ट कीजिए। सारे गुण कंचन में वास करते हैं, ठीक है। यहाँ कंचन किसके लिए लगाया है? सोने के लिए, धन दौलत के लिए, ठीक है ना। व्यक्ति के पास जरूरत से ज्यादा धन दौलत का, धन का संचय हो जाता है, तब उसके सब मित्र बन जाते हैं। मुसीबत आता है, धन समाप्त हो जाता है, सब मुंह मोड़ लेते हैं। यहाँ पर कंचन का अर्थ सोना अर्थात धन दौलत है। अगर व्यक्ति के पास जरूरत से ज्यादा धन संचय हो जाता है तो सभी उसके मित्र बन जाते हैं। मुसीबत या संकट आने पर जब धन समाप्त हो जाता है तो मुंह मोड़ लेते हैं। धनवान व्यक्ति को ही गुणवान और बुद्धिमान समझा जाता है, ठीक है। और इसका अंतिम प्रश्न है, स्त्री शिक्षा के विषय में मदन मोहन मालवीय जी के क्या विचार थे? अब आपको ये प्रश्न पहले भी किया हुआ है, इसमें उनका मानना यह था कि अगर स्त्री जो है शिक्षित होगी तभी हमारा समाज जो है वो तरक्की कर पाएगा, क्योंकि स्त्री से तो भावी संतान है, उस जो स्त्री है वो उसकी माता होती है, ठीक है ना। और उसके व्यक्तित्व में प्राचीन और नवीनतम सभ्यताओं के गुणों का समन्वय होना चाहिए। देख लेते हैं इसको भी। स्त्री शिक्षा के विषय में मदन मोहन मालवीय जी के उच्च विचार थे। वे कहा करते थे कि स्त्री शिक्षा बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि स्त्रियां भावी संतान की माताएं हैं। उनकी शिक्षा ऐसी होती, ऐसी हो जो उनके व्यक्तित्व में प्राचीन और नवीन सभ्यता के गुणों का समन्वय कर सके। इस प्रकार वे चाहते थे कि स्त्रियां ऐसी शिक्षण, शिक्षा ग्रहण करें कि जिससे वे अपनी भावी संतान में प्राचीनता के साथ-साथ नवीन गुणों का भी समावेश करें। दोस्तों।
Please like, share and subscribe my channel. Thank you. Have a nice day.
रूप है प्रचंड तू आरंभ तू ही अंत, तू सृष्टि का रचयिता मेरे भोलेनाथ जी, नाथ जी।